जय हिंद दोस्तों, this is बसंत, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि Indian navy SSR MR Agniveer के तहत न्यू वैकेंसी आ चुकी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि agniveer SSR and MR के लिए कितने salary दिए जाएंगे। लेकिन दोस्तों यह बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस चैनल के माध्यम से air force, navy, army and NDA से रिलेटेड जो भी न्यू अपडेट होता है वह बताता हूं। तो चलिए जानते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि agniveer SSR and MR के लिए कुल 3000 पदों पे वैकेंसी आई हुई है, जिसमें से agniveer एसएसआर का फॉर्म अप्लाई करने का डेट 15 जुलाई से लेकर 22 जुलाई तक रखा गया है और आपका agniveer mr का फॉर्म अप्लाई करने का डेट 25 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक रखा गया है। तो देखिए दोस्तों, agniveer SSR and MR का भर्ती केवल 4 साल के लिए ही होने वाले हैं। 4 साल के बाद 75% agniveer SSR and MR सेनाओं को रिटायर कर दिया जाएगा और 25% agniveer SSR and MR सेनाओं को रख लिया जाएगा। इसके लिए भी उनको एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। तो जब आप agniveer SSR and MR को ज्वाइन करेंगे तो आपको पहले साल में तीस हज़ार रुपया मंथली salary दिया जाएगा। उसके बाद आपको दूसरे साल में तैंतीस हज़ार रुपया मंथली salary दिया जाएगा। उसके बाद आपको तीसरे साल में छत्तीस हज़ार रुपया मंथली salary दिया जाएगा और अंतिम चौथे साल में आपको चालीस हज़ार रुपया मंथली salary दिया जाएगा। तो दोस्तों ये है agniveer SSR and MR का salary. मैंने आपसे बता दिया कि पहले साल में कितना दिया जाएगा, दूसरे साल में कितना दिया जाएगा, तीसरे साल में कितने दिया जाएगा और लास्ट चौथे साल में आपको कितने salary दिए जाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में।